आज हम इस परकार का एक सुन्दर सा डॉर्मेट बनाएंगे पीछे भी सेम डिजैन बनती है डॉर्मेट में किसी परकार का कोई जोल नहीं है विलो कलवी पट्टी पर शिक्स नोट लगाकर एक रशी की गुथाई कर लेते हैं रशी को गोलाई देते हैं और फेस्ट राउंड शुरू कर रहे हैं और फेस्ट राउंड में एक फंदे में दो फंदे निकाल रहे हैं यह फेस्ट पहला फंदा निकाल पुके हैं कुशी में से दूसरा फंदा निकाल लिया है आप दूसरे फंदे में यह फेस्ट फंदा निकाल पुके हैं उसी में से दूसरा फंदा निकाल रही है निकाल दिया है इस परकार इस राउंड में एक फंदे में दो फंदे निकालेंगे सभी पटियों की चोड़ाई पांच इंच ली गई है इस परकार से हमारा राउंड पूरा हो जता है पीछे भी सेम डिजायर बनती है अब इस राउंड में एक फंदे में एक ही फंदा निकालेंगे इस डूर्मेट में डिजायर बनाने के लिए बीच में विलोकल लवी पट्टी को दिखाने के लिए एक फंदे में एक इपंदा निकालेंगे इस परकार से हमारा दो राउंड पूरा हो जता है पीछे भी सेम डिजायर बनती है एक सेम चिक प्रिणाटिस कर जाते हैं जिस यह पता दो जताता है यहां से हमारा राउंड पूरा है नया राउंड फंदों का आकार बढ़ रहा है इस राउंड में तो अब हम इस राउंड में एक फंदे में दो फंदे निकालेंगे जिसे डोर्मेट का आकार भी बढ़ेगा और डोर्मेट में आने वाला जोल भी नहीं आएगा पर तेक फंदे में एक फंदे में दो फंदे निकालेंगे इस परकार से हमारा यह राउंड पूरा हो जता है पिछे भी सेम डिजैन बनती है फंदों का आकार अधा हो चुका है अधा हम अब इस राउंड में एक फंदे में एक फंदा निकालेंगे इस परकार से दो तीन राउंड तकाते हैं एक फंदे में एक फंदा निकालेंगे पिछे बी सेम डिजैन बनती है अब इस राउंड में फंदों का आकार बढ़ गया है तो इस राउंड में एक फंदे में दो फंदे निकालेंगे यह दोर्मेट का आकार भी बढ़ेगा तो दोर्मेट में आने वाला घोल भी नहीं आएगा इस परकार से यह हमारा राउंड पूरा हो जलता है पीछे पीशेम डिजैन बनती है दूसरी पट्टी को सुई धागी की सायता से अटेज कर देते हैं फंदों का अधा हो चुका है अब इस राउंड में एक फंदे में एक ही फंदा निकालेंगे इस परकाशे दो तेर राउंड बगा देते हैं इस परकार नमारा डॉर्मेट बनकर सैयार हो जाता है और किसी परकार का कोई जोल नहीं है झाले में परकार का अन्स अज़ज कर देते हैं ता सम्दों के फंदाओ जोल बगा का बाला बगा हो जोल जोल रहा हो पाला रहा हो जोल रहा हो जोल दोल बगा है